योग्यादतिनाथ सरकार का शपत ग्रहन समारो 25 मार्च को होगा कारिक्रम का समय शाम चार बजो रहेगा शपत ग्रहन समारो के लिए इकाना स्टेडियम में तैयारिया की जा रही है इस खास मौके के लिए ग्रिह मंत्री आमिर्शा, राश्ट्र अद्यक्षुजे पिनड़ा और भाजपा शाश्रित सभी राज्यों के मुख्य मंत्रियों और उप मुख्य मंत्रियों को आमंत्रित किया गया है लखनौ के इकाना स्टेडियम में ये तैयารिया चल रही है शाम चार बजे होगा शपत ग्रहन समारो समारो में BJP के कई बड़े नेता भी शामिल होंगे तो 25 मार्च को शपत ग्रहन समारो का आयजिन किया जाएगा शाम चार बजे शपत ग्रहन समारो में शपत लेंगे मुखे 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 यूग आदितिनाथ लखनो के काना स्टेजिम में तैयारिया चल रही है इसको लेकर आपको बता दे कि लगातार जो शपत ग्रहन समारो की तारीक है वो कई बार चल चुकी है और अब तैह हुआ है कि 25 मार्च को शपत ग्रहन समारो का आयोजिन किया जाएगा बीजिपी की कई बड़े नेता इस समारो में शामिल होंगे ये समारो का आयोजन किया जाएगा 25 मार्च शाम 4 बजे शपत गरहन समारो होगा तो समारो में बीजेपी के कई बड़े नेता शामिल हो सकते हैं और शामिल होंगे तो शपत गरहन समारो को लेकर भव्य तैयारिया चल रही है तो योगी 2.2 की भवेत आ रही है आपको बता दे कि बीजेपी ने बहुमत के साथ दुबारा सत्ता में वापसी की है और एक तरीके से इतिहास बना दिया है बीजेपी ने इस बार क्योंकि लगबग 30 साल बाद ऐसा हो रहा है कि कोई सरकार दुबारा सत्ता में आ रही है और इसके साथ ही कई तरह के मित जो कि बीजेपी ने इस वार तोड़े हैं मुखेमंच यूग्या अदितिनाथ के निद्रत में ये चुनाव लड़ा गया था जिसमें बीजेपी को जीत हासिल हुई पहुमत के साथ बीजेपी ने यूपी वे सरकार बनाई अब शपत ग्रहन समारो का आयूजिन तो पंकश मिंडल इसके नमारे साथ जाधा जानकारी के लिए जुड़े हुए हैं पंकश मुखेमंच यूग्या आदितिनाथ के शपत ग्रहन समारो के अगर हम बात करें तो लगातार कई तारीक के सामने आएगे हैं पच्छिस मार्श को शपत ग्रहन समारो का आयूजिन किया जाएगा किस तरह के तैयारियां चल रहे हैं जी बिल्कुल आपको बताना करेंगा कि यूग्या आदिस्मार्ट दूसरी बार मुखमंसरी की सपत राधारी लखनों के अज़रा आप अज़रा आप आप करेंगे उसके साथ में हमार आप अज़रा है कि लगता है पंकर्ज आपके अवाज हम तक ठीक तरीकी से नहीं पहुच पा रही है कि अज़रा आपके अज़रा है